हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Vidhikari में। दोस्तों, अब इस वीडियो के द्वारा हम सम्पत्ति अंतरण अधिनियम अर्थात TPA से संबंधित प्रश्नों को हल करने जा रहे हैं। इसमें हम उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार या अन्य राज्यों में जो प्रश्न पूछे गए हैं उनको और जो प्रश्न पूछे जा सकते हैं महत्वपूर्ण हैं उनको शामिल करते हुए एक प्रश्नों की पूरी सीरीज तैयार करेंगे। ये प्रत्येक प्रश्न को उसकी प्रॉपर व्याख्या के सहित, और आप हमारे प्रश्नों को अधिक से अधिक बार हल करें। हमें पूरा विश्वास है कि आपको इसका बहुत फ़ायदा मिलेगा आने वाले एग्जाम में। और प्री तो आइए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है प्रत्यासन का सिद्धांत। तो प्रत्यासन का सिद्धांत TPA की धारा बानवे के अंतर्गत दिया गया है और शाश्वतता के विरुद्ध नियम जो है ये धारा चौदह के अंतर्गत दिया गया है। खैर, अभी हम आगे वाले प्रश्नों में इन सबको बारे में बताएंगे कि प्रत्यासन का सिद्धांत क्या है, शाश्वतता क्या है, विबंधन द्वारा अनुदान क्या है, संचयन क्या होता है। तो ये जैसे जैसे प्रश्न हम देखते जाएंगे उसमें हम आपको इसके बारे में विस्तार से व्याख्या सहित समझाएंगे। तो इन प्रश्नों को पहले मिलान करने वाला जो प्रश्न है उसको हम ऐसे देखते हैं। तो विबंध द्वारा अनुदान का जो सिद्धांत है ये धारा तिरालीस के अंतर्गत दिया गया है और संचयन का सिद्धांत धारा सत्रह के अंतर्गत दिया गया है। तो इस प्रकार से एक दो तीन चार अर्थात सभी स्वयं सुमेलित हैं। नेक्स्ट, सम्पत्ति अंतरण अधिनियम निम्नलिखित में से किसकी मान्यता नहीं देता है? तो सम्पत्ति अंतरण अधिनियम के तहत जो सूचना है अर्थात नोटिस है यह वास्तविक हो सकती है, विवक्षित हो सकती है, अभ्यारोपित अर्थात किसी अन्य व्यक्ति के माध्यम से हो सकती है, लेकिन पूर्व संव्यवहार के अंतर्गत नोटिस यह TPA के अंतर्गत मान्य नहीं है। नेक्स्ट नेक्स्ट सम्पत्ति अंतरण अधिनियम के अधीन अजात व्यक्ति अपने फायदे के लिए किए गए अंतरण पर कब निहित हित अर्जित कर लेता है? तो अजात व्यक्ति के फायदे के लिए जो जो संपत्ति अंतरित की जाती है उसके बारे में प्रावधान धारा तेरह के अंतर्गत दिया गया है। और कोई जो संपत्ति अजात व्यक्ति को अर्थात अजन्मे व्यक्ति के फायदे के लिए अंतरित कर दी गई है तो धारा बीस में यह बताया गया है कि जैसे ही वह अजन्मा व्यक्ति जन्म लेता है वह संपत्ति उसमें निहित हो जाती है। तो अर्थात जन्म लेते ही संपत्ति जो है अजन्मे व्यक्ति के अंतर्गत निहित हो जाती है, भले यह उसमें शर्त हो कि वह उसका उपयोग नहीं कर सकता या उसका उपयोग तब कर पाएगा जबकि वह वयस्क हो जाए। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन अचल संपत्ति नहीं है? तो अचल संपत्ति की जो परिभाषा दी गई है वो धारा तीन के अंतर्गत दी गई है और धारा तीन के अंतर्गत केवल इतना बताया गया है कि अचल संपत्ति के अंतर्गत खड़ा काष्ठ, उगती फसलें या घास नहीं आती है। तो इस प्रकार से धारा तीन के अंतर्गत जो परिभाषा खंड है उसमें अचल या स्थावर संपत्ति के बारे में केवल इतना बताया गया है कि जो खड़ा काष्ठ और उगती फसलें या घास ये अचल संपत्ति नहीं है। तो इस प्रकार से इसमें कोई परिभाषा नहीं दी गई है।
तो इस प्रश्न में यह पूछा गया है कि कौन सी अचल संपत्ति नहीं है। तो इसमें तेंदू पत्ता एकत्र करने का अधिकार, मछली पकड़ने का अधिकार और सुखाचार का अधिकार यह अचल संपत्ति माने जाते हैं, लेकिन आराधना या पूजा करने का अधिकार यह अचल संपत्ति नहीं है। ये सारे अधिकारों के बारे में धारा तीन के अंतर्गत कहीं बताया नहीं गया है, लेकिन समय समय पर विभिन्न न्यायालयों के द्वारा इसकी जो निर्वचन की गई है, व्याख्या किया गया है, उसके द्वारा यह बताया गया है कि कौन से अधिकार अचल संपत्ति के अंतर्गत आते हैं और कौन चल संपत्ति के अंतर्गत आते हैं। तो इसी प्रकार से जयदेव सिंह बनाम रामशरण पांडे का जो केस था, इसमें यह बताया गया जयदेव सिंह बनाम रामशरण पांडे के मामले में पटना उच्च न्यायालय ने यह कहा कि पूजा करने का अधिकार जो है वो है अचल संपत्ति नहीं है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस वाद में यह निर्धारित किया गया कि विभाजन संपत्ति का अंतरण नहीं है? तो जो विभाजन होता है यह कोई अंतरण नहीं होता, बल्कि यह कोई संयुक्त संपत्ति जो है जो कि ए और बी की है, और जब इस संपत्ति का बंटवारा हो जाता है तो यह विभाजन, यह अंतरण नहीं है, क्योंकि ये संपत्ति जो है ऑलरेडी ए और बी के कब्जे में ही थी, उनके स्वामित्व में थी। अब इसी संपत्ति को अलग कर दिया गया है और वे जो ए और बी हैं वो अपने अपने हिस्से के जो हकदार हैं वो बने रहेंगे। तो इस प्रकार से जो विभाजन है वो है अंतरण नहीं है। ऐसा निर्णय बी एन सरीन बनाम अजित कुमार के केस में दिया गया था। नेक्स्ट, सम्पत्ति अंतरण अधिनियम की किस धारा के अंतर्गत समेकन का सिद्धांत समाहित किया गया है? तो समेकन का सिद्धांत धारा इकसठ के अंतर्गत दिया गया है। इस सिद्धांत के अनुसार जबकि कोई व्यक्ति ए है और इसकी दो संपत्ति हैं एक्स और वाई, और इसने इन दोनों संपत्तियों को बी के पक्ष में बंधक किया है, तो ए के पास यह अधिकार है कि इन संपत्तियों में से दोनों का एक साथ या किसी एक संपत्ति का वह मोचन कभी भी करा सकता है। तो इसी सिद्धांत को समेकन का सिद्धांत कहा गया है। नेक्स्ट, सुमेलित कीजिए। तो पहला है प्रीमियम। तो प्रीमियम जो है यह पट्टा के अंतर्गत दिया जाता है, तो ए का तीसरा है। सार्वभौमिक अदाता अर्थात सर्वस्व अदाता जिसे कहते हैं, इसके जिसके बारे में प्रावधान धारा 128 में दिया गया है। तो इस यह दान के संबंध में अदाता मतलब लेनदार या देनदार, यह दान के मामले में होता है। मोचन यह बंधक का होता है और क्रेता और विक्रेता जो है ये विक्रय के मामले में होते हैं। तो इस प्रकार से तीन दो एक चार पहला विकल्प सही सुमेलित है। निम्नलिखित में से कौन पट्टे का आवश्यक तत्व नहीं है? तो पट्टे के बारे में प्रावधान धारा 105 के अंतर्गत दिया गया है और पट्टे के अंतर्गत एक पक्षकार होता है, संपत्ति होती है और आंशिक काल के लिए या निश्चित समय के लिए या शाश्वत काल के लिए उसका अंतरण किया जाता है, लेकिन इसमें पूर्ण अंतरण शामिल नहीं है, क्योंकि जब पूर्ण अंतरण हो गया तो वह पट्टा नहीं रह जाता है, बल्कि वह विक्रय हो जाता है या दान हो जाता है। तो इस प्रकार से यह पूर्ण अंतरण पट्टे का आवश्यक तत्व नहीं है। नेक्स्ट, सम्पत्ति अंतरण अधिनियम की धारा चौवन के अनुसार अचल संपत्ति का विक्रय संविदा है, जो यह एक संविदा है जिसमें संपत्ति का विक्रय पक्षकारों के बीच हुए शर्तों पर होता है और इसके बारे में जो प्रावधान है वो धारा चौवन के अंतर्गत दिया गया है। और चौवन का जो दूसरा पैरा है उसमें यह बताया गया है कि अचल संपत्ति की विक्रय संविदा ऐसी संविदा है जिसमें अचल संपत्ति का विक्रय पक्षकारों के बीच तथा तय हुए शर्तों या निबंधनों पर होता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन अनियोज्य दावा है? तो अनियोज्य दावा यह है जो कॉपीराइट है, किसी पुस्तक का प्रतिलिप्य अधिकार अर्थात कॉपीराइट, यह अनियोज्य दावा नहीं है, क्योंकि एक निर्णय आया था सावित्री देवी बनाम द्वारिका प्रसाद का, इसमें यह कहा गया था कि जो प्रतिलिप्य अधिकार है अर्थात कॉपीराइट, यह एक अनियोज्य दावा नहीं है। और मुस्लिम महिला का अदत्त मेहर का दावा, यह भी अनियोज्य दावा नहीं है। अपकृत्य विधि के अंतर्गत नुकसानी प्राप्त करने का अधिकार जो है यह भी अनियोज्य दावा नहीं है। तो बचता है मध्यवर्ती लाभ के लिए दावा, तो यही अनियोज्य दावा है। नेक्स्ट, लिखित संविदा अथवा स्थानीय प्रथा के अभाव में कृषि पट्टे की अवधि के मामले में पट्टे की स्थिति क्या समझी जाएगी? तो TPA की धारा 106 के अंतर्गत यह प्रावधान किया गया है कि जब कोई पट्टा कृषि या विनिर्माण के लिए है तो ऐसा जो पट्टा होगा वर्षानुवर्षी अर्थात वर्ष से वर्ष तक के लिए मान्य होगा। और विनिर्माण और कृषि पट्टे के अलावा अगर कोई अन्य पट्टा है तो वह महीने से महीना के लिए होता है। और ऐसे जो पट्टों का निर्भर ऐसे पट्टों का पर्यवसान जैसे वर्षानुवर्षी है तो इसकी छः माह पूर्व सूचना देकर इसका पर्यवसान किया जा सकता है। और मासानुमासी अर्थात महीने से महीने तक का लिए जो पट्टा होता है उसका पर्यवसान करने के लिए पंद्रह दिन पूर्व सूचना देनी आवश्यक होता है। नेक्स्ट, संपत्ति अंतरण अधिनियम के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सी धारा प्रतिस्थापित प्रतिभूति के सिद्धांत को प्रावधानित करती है? तो प्रतिस्थापित प्रतिभूत का सिद्धांत TPA की धारा तिहत्तर के अंतर्गत दिया गया है।
इसके अनुसार जो बंधक ग्रहीता है, अर्थात जिसके पक्ष में बंधक किया जा रहा है, वह केवल बंधक संपत्ति तक ही सीमित नहीं होता है, बल्कि ऐसी प्रत्येक अन्य संपत्ति पर भी अधिकार रखता है जो कि उस जो बंधकित संपत्ति है उसके एवज में प्रतिस्थापित कर दी जाती है। तो इसे ही प्रतिस्थापित प्रतिभूति का सिद्धांत किया कहा जाता है, जो कि TPA की धारा तिहत्तर के अंतर्गत समाहित है। नेक्स्ट, किस संपत्ति का अंतरण नहीं हो सकता है? तो किस संपत्ति का अंतरण नहीं हो सकता, इसके बारे में जो प्रावधान है TPA की धारा छः के अंतर्गत दिया गया है। इसके अनुसार जो लोकपद है इसका अंतरण नहीं किया जा सकता, उत्तराधिकार की संभावना मात्र का भी ट्रांसफ़र नहीं किया जा सकता और पुनः प्रवेश के अधिकार का भी ट्रांसफ़र नहीं किया जा सकता है। तो इस प्रकार से इन सभी का अंतरण नहीं किया जा सकता। नेक्स्ट, चुनाव का सिद्धांत संपत्ति अंतरण अधिनियम के अधीन किस अध्याय के अंतर्गत रखा गया है? तो चुनाव का सिद्धांत जो है वो अध्याय दो में आता है और इसे ही निर्वाचन का सिद्धांत कहा जाता है और यह TPA की धारा 35 में इसका प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट, संपत्ति अंतरण अधिनियम की धारा उनचास के अंतर्गत अंतरित बीमा लाभ को निम्न में से किस क्षति के विरुद्ध प्राप्त करने का अधिकारी है? तो धारा उनचास के अंतर्गत यह प्रावधान किया गया है कि जबकि एक संपत्ति है जिसे ए ने, यह प्रॉपर्टी है, इस प्रॉपर्टी को ए ने बी को ट्रांसफ़र कर दिया और यह जो प्रॉपर्टी है इसका बीमा है, इस बात के लिए बीमा है कि यदि यह प्रॉपर्टी आग लग जाने के कारण जल के नष्ट हो जाती है तो यह तो जी जो बीमा की राशि है वह बी को प्राप्त होगी, क्योंकि ए ने बी को यह प्रॉपर्टी अंतरित कर दिया है तो इस प्रॉपर्टी के साथ जो अन्य हित हैं जैसे बीमा है तो वह भी बी को अंतरित हो जाएगा। तो उनचास के अंतर्गत यह बीमा जो है केवल अग्नि के कारण हुए नुकसान के मामले में लागू होता है। तो यही प्रावधान धारा उनचास में किया गया है। नेक्स्ट, संपत्ति अंतरण अधिनियम की धारा 36 निम्न किस सिद्धांत से संबंधित है? तो धारा 36 जो है यह प्रभाजन के सिद्धांत से संबंधित है। इसके अनुसार जबकि किसी जो प्रॉपर्टी है इसका स्वामित्व दो अलग-अलग व्यक्तियों के अंतर्गत निहित हो जाता है, अर्थात ए और बी में निहित है, या पहले यह संपत्ति केवल ए के पास थी और बाद में यह बी के पास चली गई और यह संपत्ति ए ने सी को किराए पर दिया हुआ है, जो जिसका मासिक किराया मान लीजिए सौ रुपये है और सी इस किराए को ए को हर महीने देता रहता है एक तारीख को, और यह पंद्रह तारीख को यह संपत्ति बी को ट्रांसफ़र की जाती है। तो ऐसी स्थिति में महीने का जो पंद्रह दिन है उसका किराया सी ए को देगा और बाकी के पंद्रह दिन का किराया बी को देगा, क्योंकि महीने के आधे समय वह संपत्ति जो है ए के स्वामित्व में थी और आधे समय बी के स्वामित्व में थी। इसी वजह से जो इसका किराया है, इस किराए का जो है यह विभाजन हो जाएगा और यह पचास पचास रुपये दोनों को देय होगा। इसे ही प्रभाजन का सिद्धांत कहा जाता है। नेक्स्ट, संपत्ति अंतरण अधिनियम की धारा ग्यारह तभी लागू होगी जबकि संपत्ति में अंतरित हित पूर्ण हो। और धारा ग्यारह के अंतर्गत यह प्रावधान किया गया है कि जो जब किसी संपत्ति में किसी व्यक्ति का हित सृष्ट कर दिया जाता है तो उस संपत्ति के उपयोग पर कोई शर्त या निर्बंधन नहीं लगाया जा सकता है। नेक्स्ट, संपत्ति अंतरण अधिनियम की धारा सैंतीस के अंतर्गत राजस्व प्रतिकर की प्राप्ति का अधिकार निम्नलिखित में से किस पर आधारित होता है? तो यह अधिकार अंशदान के सिद्धांत पर आधारित होता है। नेक्स्ट, संपत्ति अंतरण अधिनियम के अधीन निम्न में से कौन अंतरण है? तो हित का अंतरण तो यह अंतरण के अंतर्गत नहीं आता है। उपभोग के अधिकार का अंतरण तो यह भी अंतरण के अंतर्गत नहीं आता है। स्वामित्व का अंतरण यह अंतरण के अंतर्गत आता है क्योंकि जो स्वामित्व का अंतरण है यह विक्रय के अंतर्गत किया जाता है। नेक्स्ट, संपत्ति अंतरण अधिनियम के अधीन निम्न में से कौन अंतरण है? तो जो ऋण का अंतरण है यही अंतरण है, बाकी भार, बंटवारा, समर्पण यह अंतरण नहीं कहलाते हैं। नेक्स्ट, संपत्ति अंतरण अधिनियम के अधीन निम्न संपत्तियों में से किसको अंतरित किया जा सकता है? तो इसके बारे में प्रावधान धारा छः के अंतर्गत दिया गया है कि क्या अंतरित किया जा सकता है। और इसके अनुसार जो अनुयोज्य दावा है इसका ही अंतरण किया जा सकता है, क्योंकि अनुयोज्य दावा के बारे में जो प्रावधान है अलग से वो धारा 130 के अंतर्गत भी दिया गया है। इसमें यह बताया गया है कि अनुयोज्य दावे का अंतरण किया जा सकता है। बाकी धारा छः के अंतर्गत यह बताया गया है कि अधिष्ठायी दाय से पृथक सुखाधिकार को अंतरित नहीं किया जा सकता, केवल वाद लाने के अधिकार को अंतरित नहीं किया जा सकता, भावी भरण पोषण के अधिकार को भी अंतरित नहीं किया जा सकता है, जबकि धारा 130 के अनुसार अनुयोज्य दावे का अंतरण किया जा सकता है। नेक्स्ट, जयदयाल पोद्दार बनाम हजारा बीबी का वाद किससे संबंधित है? तो जयदयाल पोद्दार बनाम हजारा बीबी का जो केस है वह दृश्यमान स्वामी से संबंधित है और दृश्यमान स्वामी के बारे में प्रावधान धारा इकतालीस के अंतर्गत दिया गया है। तो दृश्यमान स्वामी से तात्पर्य ऐसा स्वामी है जो देखने से प्रथम दृष्टया यह प्रतीत होता है कि वह किसी संपत्ति का स्वामी है, जबकि वास्तव में ऐसा व्यक्ति उस संपत्ति का स्वामी नहीं होता है। नेक्स्ट, संपत्ति अंतरण अधिनियम के अंतर्गत पूर्वबंध का उपचार निम्न बंधकों में से किसमें उपलब्ध है? तो पूर्वबंध का उपचार उपचार जो है वह दो प्रकार के बंधकों में उपलब्ध होता है। तो पहला तो यह है सशर्त विक्रय द्वारा बंधक में और दूसरा विलक्षण बंधक में।
इन दो बंधकों के मामले में ही ये पूर्वबंध का उपचार उपलब्ध होता है और इसके बारे में जो प्रावधान है वो TPA की धारा सड़सठ के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट, सम्पत्ति अंतरण अधिनियम के अंतर्गत क पाँच हज़ार रुपये ख को इस शर्त पर अंतरित करता है कि वह ग, घ और च की स्वीकृति से विवाह करेगा। तो इस बीच च की जो मृत्यु हो जाती है और ख, ग और घ की सहमति से विवाह कर लेता है, तो ऐसी स्थिति में जो यह विवाह है वह वैध माना जाएगा, क्योंकि धारा 26 के अंतर्गत यह माना जाएगा कि उसने उस शर्त का सार्थक अनुपालन कर लिया है और यह जो प्रश्न है वो धारा 26 के दृष्टांत क पर आधारित है। इस प्रकार से यह विवाद वैध है। नेक्स्ट, सम्पत्ति अंतरण अधिनियम की निम्न धाराओं में से किस धारा में कहा गया है कि यदि किसी मामले में विधि ने स्पष्टतया लिखित में नहीं मांगा है तो संपत्ति का अंतरण बिना लिखे भी किया जा सकता है। तो ऐसा प्रावधान धारा 9 के अंतर्गत दिया गया है। धारा 9 में TPA में यह बताया गया है कि हर उस दशा में जिसमें विधि द्वारा कोई लेख अभिव्यक्त रूप से अपेक्षित नहीं किया गया है तो संपत्ति का जो ट्रांसफ़र है वो बिना लिखे भी किया जा सकता है। नेक्स्ट, सम्पत्ति अंतरण अधिनियम की धारा तीन के अधीन लिखत से क्या अभिप्रेत है? तो धारा तीन के अंतर्गत लिखत से तात्पर्य अवसीयती लिखत से है। तो लिखत का तात्पर्य यह है कि अवसीयती लिखत। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित है? तो पहला है सर्वस्व अदाता, तो सर्वस्व आदाता अर्थात लेनदार, तो इसके बारे में प्रावधान धारा 128 में दिया गया है। बंधकित ऋण, इसके बारे में प्रावधान धारा 134 के अंतर्गत दिया गया है। और धन का विनिमय, तो धन का विनिमय के बारे में प्रावधान धारा 121 में दिया गया है। तो इस प्रकार से दूसरा सुमेलित है। नेक्स्ट, स्थावर संपत्ति के अंतर्गत क्या शामिल है? तो स्थावर संपत्ति अर्थात अचल संपत्ति, जिसकी परिभाषा धारा तीन के अंतर्गत दी गई है, तो धारा तीन के अनुसार अचल संपत्ति के अंतर्गत घास, उगती फसलें और खड़ा काष्ठ नहीं आते हैं। तो इस प्रकार से उपयुक्त कोई नहीं है। नेक्स्ट, संपत्ति अंतरण अधिनियम की निम्न में से कौन सी धारा मौखिक अंतरण से संबंधित है? तो मौखिक अंतरण के बारे में प्रावधान धारा नौ में दिया गया है। धारा नौ में यह कहा गया है कि जब तक कि विधि द्वारा अभिव्यक्त रूप से अपेक्षित न हो, किसी संपत्ति का जो अंतरण है वह मौखिक रूप से किया जा सकता है। और धारा पाँच के अंतर्गत अंतरण की परिभाषा बताई गई है।
धारा सात के अंतर्गत यह बताया गया है कि अंतरण करने के लिए कौन सक्षम होगा, अर्थात ऐसा व्यक्ति अंतरण कर सकता है जो संविदा करने में सक्षम हो, वही व्यक्ति अंतरण करने में सक्षम है। और धारा आठ में अंतरण का प्रभाव बताया गया है। नेक्स्ट, संपत्ति अंतरण अधिनियम की निम्न कौन सी धारा अजन्मे व्यक्ति के फायदे के लिए संपत्ति अंतरण से संबंधित है? तो अजन्मे व्यक्ति के फायदे के लिए अंतरण के बारे में प्रावधान धारा तेरह के अंतर्गत दिया गया है। और जब ऐसा अंतरण कर दिया जाता है तो धारा बीस में यह बताया गया है कि ऐसा अजन्मा व्यक्ति जैसे ही जन्म लेगा तो वह संपत्ति जो है उसमें निहित मान ली जाएगी। तो धारा तेरह के अनुसार किसी अजन्मे व्यक्ति के पक्ष में संपत्ति का अंतरण किया जा सकता है और ऐसा अंतरण सीधे सीधे उस अजन्मे व्यक्ति के पक्ष में नहीं किया जाता है, बल्कि किसी अन्य व्यक्ति को वह संपत्ति अजन्मे व्यक्ति के लाभ के लिए अंतरित की जाती है। और जब वह व्यक्ति अजन्मा व्यक्ति पैदा होता है तो वो उसमें संपत्ति को निहित मान लिया जाता है। नेक्स्ट, संपत्ति अंतरण अधिनियम के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो पहला है अंतरण अवरुद्ध करने वाली शर्त, तो यह धारा नौ के अंतर्गत नहीं है बल्कि यह धारा दस के अंतर्गत दी बताई गई है। और धारा नौ के अंतर्गत मौखिक अंतरण के बारे में प्रावधान किया गया है। इसके अनुसार जब तक कि विधि द्वारा अभिव्यक्त रूप से अपेक्षित न हो, किसी संपत्ति का अंतरण लिखे बिना अर्थात मौखिक रूप से भी किया जा सकता है। और धारा चौदह में शाश्वत काल के लिए अंतरण की बात की गई है और सशर्त अंतरण के बारे में प्रावधान धारा पच्चीस के अंतर्गत किया गया है। तो इस प्रकार से पहला ही सुमेलित नहीं है। नेक्स्ट, संपत्ति अंतरण अधिनियम अठारह सौ बयासी कब प्रवर्तित हुआ है? तो यह एक जुलाई अठारह सौ बयासी से प्रवर्तित है। नेक्स्ट, ए पाँच हज़ार रुपये बी को इस शर्त पर अंतरित करता है कि वह सी, डी और ई की सहमति से विवाह करेगा। बी जो है यह सी, डी और ई की सहमति के बिना विवाह कर लेता है, लेकिन बाद में उनकी सहमति प्राप्त कर लेता है। तो इस मामले में जो बी है उसने शर्त को पूरी नहीं किया है और इसके बारे में प्रावधान धारा 26 के अंतर्गत दिया गया है और यह प्रश्न भी धारा 26 के दृष्टांत ख पर आधारित है। धारा 26 के अनुसार जबकि किसी संपत्ति का अंतरण किया जाता है और इस शर्त पर अंतरित किया जाता है कि किसी व्यक्ति को वह संपत्ति तभी प्राप्त होगी जबकि वह उस शर्त का पालन करे, तब वह संपत्ति उसे तब तक अंतरित नहीं की जा सकती कि जब तक कि वह उस शर्त का सार्थक अनुपालन न कर दे। तो सार्थक अनुपालन से तात्पर्य है कि जैसे यहाँ पे यह शर्त थी कि जो बी है वह सी, डी और ई की सहमति से ही विवाह करेगा, लेकिन वह उनकी सहमति से विवाह नहीं करता है और बाद में सहमति प्राप्त करता है, तो यह ये नहीं माना जाएगा कि उसने उस शर्त का सार्थक अनुपालन किया है और इसलिए यह जो शर्त है वो पूरी नहीं किया है और यह विवाह शून्य माना जाएगा।
लेकिन यदि मान लीजिए कि सी, डी और ई में से कोई मर जाता और वह बचे हुए दो व्यक्तियों की सहमति से विवाह करता, तब भी यह मान लिया जाता कि उसने जो शर्त है उसका शर्त अनुपालन कर लिया है। और ए एक फार्म बी को उसके जीवन पर्यंत के लिए इस उपबंध के साथ अंतरित करता है कि यदि ए ने अमुक जंगल काटा तो अंतरण के प्रभाव का अंत हो जाएगा। बी उस जंगल को काट डालता है तो फार्म में उसके हित पर क्या प्रभाव होगा? तो उसका हित जो है वो समाप्त हो जाएगा, अर्थात वह अपना हित खो देगा, क्योंकि इसके बारे में जो प्रावधान है वो TPA की धारा 31 के अंतर्गत दिया गया है और यह प्रश्न जो है धारा 31 के दृष्टांत क पर आधारित है। नेक्स्ट, संपत्ति अंतरण अधिनियम के अंतर्गत निम्न में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो पहला है दृश्यमान स्वामी द्वारा अंतरण, तो यह धारा 41 में इसके बारे में प्रावधान है। भागिक पालन के सिद्धांत के बारे में प्रावधान धारा तिरपन बी में नहीं है, बल्कि धारा तिरपन ए में दिया गया है। कपटपूर्ण अंतरण के बारे में प्रावधान धारा तिरपन में दिया गया है और लंबित वाद का सिद्धांत ये धारा बावन के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट, संपत्ति अंतरण अधिनियम की किस धारा के अंतर्गत प्रावधान है कि निहित हित कब्जा प्राप्त करने से पहले अंतर्ती की मृत्यु हो जाने से विफल नहीं हो जाता है? तो इसके बारे में जो प्रावधान है वो धारा उन्नीस के पैरा दो में किया गया है। धारा अठारह में यह प्रावधान है कि लोकहित के फायदे के लिए शाश्वत काल के लिए या अनिश्चित काल के लिए संपत्ति के अंतरण को रोका जा सकता है, जो कि धारा चौदह का अपवाद है, क्योंकि धारा चौदह में यह बता, बताया गया है कि शाश्वत काल के लिए किसी संपत्ति के अंतरण को नहीं रोका जा सकता है। धारा बीस में यह बताया गया है कि जबकि अजन्मे व्यक्ति के फायदे के लिए धारा तेरह के तहत कोई संपत्ति अंतरित की जाती है तो जैसे ही वह अजन्मा व्यक्ति जन्म लेता है वह उस संपत्ति में अपना निहित हित प्राप्त कर लेता है। और धारा इक्कीस में समाश्रित हित के बारे में प्रावधान किया गया है। समाश्रित हित का तात्पर्य है कि कोई हित किसी व्यक्ति में तब निहित होगा जबकि वह किसी शर्त को पूरी कर दे, अर्थात उस शर्त के पूरी होने पर उसका हित आश्रित हो। नेक्स्ट नेक्स्ट जहां प्रतिभूत मूलधन सौ रुपये या उससे अधिक है वहां बंधक हक विलेखों के निक्षेपों द्वारा बंधक से भिन्न है, तब ऐसा जो बंधक है केवल प्रभावित किया जा सकता है। तो यह जो बंधक है किस प्रकार से प्रग-, जो प्रभावित किया जा सकता है, तो इसके बारे में प्रावधान धारा उनसठ के अंतर्गत दिया गया है TPA में। तो यह जो बंधक है वह पंजीकृत लिखत के द्वारा, बंधककर्ता द्वारा हस्ताक्षरित करने के द्वारा और कम से कम दो साक्षियों द्वारा अनुप्रमाणित करके, अर्थात इस सभी जो रीतियों से उसे प्रभावी किया जा सकता है। नेक्स्ट, पुरोबंध या विक्रय का अधिकार संपत्ति अंतरण अधिनियम की किस धारा में बताया गया है? तो यह अधिकार TPA की धारा सड़सठ के अंतर्गत बताया गया है। और यह अधिकार जो है यह केवल सशर्त विक्रय द्वारा बंधक और विलक्षण बंधक के मामले में ही लागू होता है और अन्य बंधकों में यह अधिकार नहीं मिलता है। नेक्स्ट, जयदयाल पोद्दार बनाम बीबी हाजरा का वाद किससे संबंधित है? तो यह वाद दृश्यमान स्वामी से संबंधित है और दृश्यमान स्वामी के बारे में प्रावधान TPA की धारा इकतालीस के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट, संपत्ति अंतरण अधिनियम की धारा पैंतीस किस पर लागू होती है? तो धारा पैंतीस में, जैसा कि हमने पहले भी इसके बारे में व्याख्या किया है कि धारा पैंतीस में निर्वाचन का सिद्धांत बताया गया है और यह सिद्धांत जो है वह चल अचल सभी प्रकार की संपत्तियों पर लागू होता है। नेक्स्ट, निम्न किस वाद में यह निर्धारित किया गया था कि विभाजन संपत्ति का अंतरण नहीं है? तो विभाजन जो है वो संपत्ति का अंतरण नहीं है, क्योंकि इसमें जो स्वामित्व है या कब्जा है उसी व्यक्ति में रहता है जहां पहले था, बस संपत्ति जो है जो एक पूरी थी अब उसमें दो खंड हो जाता है। इसमें एक खंड एक पक्षकार को और दूसरा खंड अन्य पक्षकार को मिल जाता है। तो ऐसा निर्णय बी एन सरीन बनाम अजीत कुमार के केस में दिया गया था। नेक्स्ट, सुमेलित कीजिए। तो पहला है लोक लाभ के लिए शाश्वत अंतरण। तो लोक लाभ के लिए शाश्वत अंतरण के बारे में प्रावधान यह धारा अठारह में किया गया है। अजात व्यक्ति अपने लाभ के लिए किए गए अंतरण पर कब निहित हित अर्जित करता है? तो इसके बारे में प्रावधान धारा बीस के अंतर्गत दिया गया है कि जब आजाद व्यक्ति अपने फायदे के लिए कोई निहित हित है तो उसे जैसे ही वो जन्म लेता है तैसे हुए उसे अर्जित कर लेता है, अर्थात प्राप्त कर लेता है। और दृश्यमान स्वामी द्वारा अंतरण के बारे में प्रावधान धारा इकतालीस में दिया गया है और सह स्वामी द्वारा अंतरण के बारे में प्रावधान धारा चौवालीस में दिया गया है। तो इस प्रकार से दो एक और चार तीन दूसरा विकल्प सही है। नेक्स्ट, प्रीवी काउंसिल द्वारा निर्णीत निम्नलिखित में से कौन सा वाद कपटपूर्ण अंतरण से संबंधित है? तो कपटपूर्ण अंतरण से संबंधित मुसहर साहू बनाम लाला हकीम लाल का केस है।
नेक्स्ट, संपत्ति अंतरण अधिनियम के अंतर्गत निम्नलिखित में से किसे संपत्ति का अंतरण कहा जाएगा? तो संपत्ति का अंतरण किसे कहा जाएगा? तो इसमें है कि रास्ते के लिए सुखाधिकार का अनुदान, तो यह अंतरण नहीं है। दो चीज़ों का विनिमय, तो विनिमय जो है यह संपत्ति का अंतरण माना जाता है और इसके बारे में प्रावधान TPA की धारा 118 से लेके 121 के अंतर्गत दिया गया है। पारिवारिक समझौता है, यह भी जो है ट्रांसफ़र नहीं माना जाता है। अचल संपत्ति पर विधि की क्रिया द्वारा भार की रचना, तो यह भी अंतरण होता है और भार के बारे में प्रावधान TPA की धारा 100 में दिया गया है। तो इस प्रकार से दो और चार ये सही है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन से बंधक में बंधककर्ता बंधक धन के भुगतान हेतु स्वयं को व्यक्तिगत रूप से आबद्ध करता है? तो व्यक्तिगत रूप से सादा बंधक में जो है यह बंधकदार अपने को आबद्ध करता है, न कि अपनी कोई संपत्ति आबद्ध करता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा गलत है? तो पहला है ए एक फार्म बी को उसके जीवन पर्यंत के लिए तथा यदि वह अपने पति का त्याग न करे तो सी को अंतरित करता है। बी अपने जीवन पर्यंत फर्म की हकदार है, मानो कोई शर्त नहीं थी। तो यह कथन सही है और इसके बारे में जो प्रावधान है वो धारा तीस के अंतर्गत दिया गया है। दूसरा है ए पाँच हज़ार रुपये बी को इस शर्त पर अंतरित करता है कि वह सी, डी और ई की सहमति से विवाह करेगा। तो बी ने सी, डी और ई की सहमति के बिना विवाह कर लिया, किंतु विवाह के बाद उनकी सहमति प्राप्त कर लेता है, तो यह माना जाएगा कि उसने शर्त का पालन कर दिया है, क्योंकि इसका सार्थक पालन किया गया है। तो यह कथन गलत है, क्योंकि इसके बारे में जो प्रावधान है वो धारा 26 के अंतर्गत दिया गया है और धारा 26 के अनुसार यह सार्थक पालन नहीं है, क्योंकि अगर वह विवाह से पूर्व इनकी सहमति प्राप्त करता या सी, डी या ई में से अगर कोई मर जाता, उस स्थिति में जो शेष बचे सदस्य हैं उनकी सहमति से विवाह कर लेता, तब माना जाता कि उसने सार्थक पालन किया है। चूँकि यहाँ उसने सहमति के बिना विवाह किया है और विवाह के बाद सहमति प्राप्त करता है, तो यह माना जाएगा कि उसने शर्त का पालन नहीं किया है। एक जीवित व्यक्ति वर्तमान में अथवा भविष्य में स्वयं को संपत्ति का अंतरण कर सकता है, तो यह भी सही है और इसके बारे में प्रावधान धारा पाँच के अंतर्गत दिया गया है। पाँच में जो संपत्ति अंतरण की परिभाषा दी गई है। और चौथा है, निहित हित कब्जा प्राप्त करने से पहले अंतर्ती की मृत्यु हो जाने से विफल नहीं हो जाता है, तो यह भी सही है और इसके बारे में प्रावधान धारा उन्नीस के अंतर्गत दिया गया है। तो इस प्रकार से केवल यही दूसरा विकल्प सही नहीं है।
नेक्स्ट, संपत्ति अंतरण अधिनियम के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सी अचल संपत्ति है? तो अचल संपत्ति कौन सी है? तो इनमें से मोचन कराने का अधिकार यह अचल संपत्ति है, झोपड़ी अचल संपत्ति है, बंधक ऋण जो है यह भी अचल संपत्ति है, और अचल संपत्ति पर भारित भरण पोषण भत्ते की वसूली का अधिकार यह अचल संपत्ति नहीं है। तो इस प्रकार से एक, दो और तीन सही है। नेक्स्ट, एक नगर पालिका संकल्प द्वारा एक्स और वाई को एक भूमि पर निर्माण के अधिकार सहित आधिपत्य इस शर्त के साथ देती है कि पट्टे की समाप्ति के बाद निर्माण नगर पालिका का हो जाएगा। एक्स और वाई इस शर्त को स्वीकार कर लेते हैं और भूमि पर निर्माण कर लेते हैं। इस संकल्प एवं स्वीकृति के प्रभाव से क्या निर्मित होगा? तो यहाँ पट्टे का निर्माण हो रहा है, क्योंकि जो पट्टा होता है उसके बारे में प्रावधान धारा 105 में दिया गया है और पट्टे में किसी संपत्ति के उपभोग के अधिकार का ट्रांसफ़र किया जाता है कि वह उपभोग करने के बाद और जो निश्चित समय बीत जाए जिसके लिए पट्टा किया गया था तो वह उस पट्टाकर्ता को वापस कर दी जाती है और इसमें जो है प्रतिफल अर्थात कीमत का होना आवश्यक होता है। नेक्स्ट, पूर्वबंध का उपचार निम्नलिखित बंधकों में से किसमें उपलब्ध है? तो पूर्वबंध का उपचार ये धारा सड़सठ के अंतर्गत दिया गया है। यह केवल सशर्त विक्रय द्वारा बंधक में और विलक्षण बंधक में उपलब्ध होता है। अन्य बंधकों में यह भोग बंधक, सादा बंधक या अंग्रेजी बंधक में यह पूर्वबंध का उपचार नहीं उपलब्ध होता है। नेक्स्ट, एक व्यक्ति अपने से अच्छा स्वत्व अंतरित नहीं कर सकता है। इस सूत्र का अपवाद संपत्ति अंतरण अधिनियम की निम्नलिखित किन धाराओं में समाहित है? तो इस सूत्र का अपवाद जो है वह TPA की धारा इकतालीस और तिरालीस में समाहित है। धारा इकतालीस में जो है यह दृश्यमान स्वामी द्वारा अंतरण किया जाता है। तो इसके अनुसार जबकि कोई व्यक्ति जो कि किसी वस्तु का स्वामी नहीं है, लेकिन देखने से ऐसा प्रतीत होता है कि वह उस व्यक्ति उस वस्तु का स्वामी है और ऐसा व्यक्ति जानबूझकर इस संपत्ति को जो कि उसकी नहीं है किसी अन्य व्यक्ति को अंतरित कर देता है, तो इसे ही दृश्यमान स्वामी द्वारा अंतरण कहा जाता है। और तिरालीस में यह है कि जब ये जो है इस संपत्ति को जिसका वह स्वामी नहीं था और उसने अंतरित कर दिया था और बाद में वह उस संपत्ति को प्राप्त कर लेता है या उसका स्वामी बन जाता है, तो पश्चातवर्ती अवसर पर या बाद में वह ये इस बात से इनकार नहीं कर सकता कि यह संपत्ति जी जिसे उसने पहले अंतरित किया था उसकी नहीं है, अर्थात इस संपत्ति को उसे वास्तव में ट्रांसफ़र करने के लिए बाध्य किया जा सकता है। नेक्स्ट, दान के संबंध में यदि आदाता दान स्वीकार करने से पहले मर जाए तो क्या उसका क्या प्रभाव होता है? तो दान स्वीकार करने से पहले आदाता अर्थात स्वीकार करने वाला व्यक्ति अगर मर जाता है तो ऐसा दान शून्य हो जाता है। इसके बारे में प्रावधान TPA की धारा 122 के दूसरे पैरा में दिया गया है। नेक्स्ट, सम्पत्ति अंतरण अधिनियम की निम्नलिखित में से किस धारा में सन 2002 में संशोधन किया गया था? तो सन 2002 में धारा 106 के अंतर्गत संशोधन किया गया था और धारा 6 में ये प्रावधान है कि पट्टे की जो अवधि है वो क्या होगी। तो पट्टे की अवधि जो है, यदि वह दो प्रकार की अवधि होती है, पहली होती है वर्षानुवर्षी अर्थात वर्ष से वर्ष तक, और दूसरी होती है मासानुमासी अर्थात महीने से महीना तक। तो वर्षानुवर्षी पट्टा होती है कृषि या विनिर्माण के लिए अगर कोई पट्टा किया जाता है तो उसके बारे में माना जाएगा कि यह वर्ष से वर्ष तक चलेगी और इसका जो समापन होगा यह छः माह की पूर्व सूचना देकर इसको समाप्त किया जा सकता है। और जबकि मासानुमासी जो पट्टा होता है यह कृषि विनिर्माण के अलावा अगर अन्य मामले में कोई पट्टा किया जाता है तो यह मासानुमासी पट्टा माना जाएगा और इसको पंद्रह दिन की पूर्व सूचना के द्वारा समाप्त किया जा सकता है। वह सिद्धांत जिसके अनुसार अंतरणकर्ता को पश्चातवर्ती अधिग्रहित संपत्ति को ऐसे अंतरिती को प्रदान करना आवश्यक है जिसने उसके मिथ्या व्यपदेशन पर कार्य किया है तथा जो उसे प्राप्त नहीं हो सका है, उसके लिए धन भुगतान कर स्वयं को क्षति पहुंचाई है। तो इसे जो है विबंध द्वारा अनुदान का परिपोषण का सिद्धांत कहा जाता है और इसके बारे में प्रावधान TPA की धारा तिरालीस के अंतर्गत दिया गया है। इस सिद्धांत के अनुसार यदि कोई व्यक्ति कपटपूर्वक या मिथ्या व्यपदेशन के तहत कोई संपत्ति किसी व्यक्ति को अंतरित करने की बात करता है और जो अन्य व्यक्ति है जिसे ट्रांसफ़र किया जाना है वह इसके व्यपदेशन पर विश्वास करके कोई कार्य कर दिया है या कोई क्षति उठा लिया है, तो ऐसी स्थिति में जो ए है यह इस बाद में यह नहीं कह सकता कि उसे यह संपत्ति अंतरण करने का कोई अधिकार नहीं था। यदि ए जो है बाद में इस संपत्ति का हक जो है प्राप्त कर लेता है तो उसे इस संपत्ति को बी को ट्रांसफ़र करना ही होगा, वह इनकार नहीं कर सकता क्योंकि वह अपने जो पूर्व वचन है उसके द्वारा विबंधन के सिद्धांत के द्वारा बाध्य होता है।
धारा तिरालीस जो है यह इस सामान्य नियम का अपवाद है कि कोई व्यक्ति अपने से अच्छा हक जो है किसी अन्य को अंतरित नहीं कर सकता। तो यहाँ जो ए है ये अपने से अच्छा हक जो है अंतरित नहीं कर सकता था, लेकिन इसने झूठ बोलकर कपटपूर्वक यह अंतरित करने की बात किया है और बी ने इसके विश्वास पर कार्य किया है जिससे उसको क्षति हुई है। तो ऐसी स्थिति में ए अपने पूर्व कथन से मुकर नहीं सकता है और उसे जब वो संपत्ति उसके अंदर निहित हो जाती है ए के अंतर्गत, तो ए जो है उस संपत्ति को बी को ट्रांसफ़र करने के लिए बाध्य किया जा सकता है। नेक्स्ट, किस संपत्ति का अंतरण नहीं हो सकता है? तो TPA की धारा छः के अंतर्गत ये बताया गया है कि कौन सी संपत्ति अंतरित की जा सकती है और कौन सी संपत्ति अंतरित नहीं की जा सकती है। तो इसके अनुसार लोक पद का केवल उत्तराधिकार में पाने की संभावना का, केवल पुनः प्रवेश के अधिकार का, इन सभी का जो है अंतरण नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट, किसी अपंजीकृत विक्रय की संविदा के अंतर्गत कब्जाधारी हस्तांतरित पर किसी कार्यवाही का अधिकार नहीं है। तो सम्पत्ति अंतरण अधिनियम की किस धारा में यह सिद्धांत दिया गया है? तो यह सिद्धांत TPA की धारा तिरपन ए के अंतर्गत दिया गया है और तिरपन ए के अंतर्गत भागिक पालन के सिद्धांत के बारे में प्रावधान किया गया है। धारा तिरपन ए के अनुसार जब किसी अचल संपत्ति को प्रतिफल के बदले में अंतरित करने के लिए कोई संविदा की जाती है या लेखबद्ध करार किया जाता है और ऐसी जो संविदा है वह लिखित हो और पंजीकृत हो तथा जो अंतरिती है अर्थात जिसके पक्ष में अंतरण किया गया है उसने संपत्ति के किसी भाग पे कब्जा ले लिया है या यदि वह पहले से कब, उस पर काबिज है तो वह अपने कब्जे को चालू रखता है या संविदा के अग्रसर करने के लिए कोई कार्य कर चुका है या वह संविदा के अपने भाग का पालन कर चुका है या पालन करने के लिए राजी है, तो ऐसी स्थिति में उसे उस संपत्ति से कब्जे से बेदखल नहीं किया जा सकता कि इस आधार पर कि उसने अंतरण की तकनीकी औपचारिकताओं को पूरा नहीं किया है। तो इसे ही TPA की धारा तिरपन ए के तहत पार्ट परफॉर्मेंस अर्थात भागिक पालन का सिद्धांत कहा जाता है। इसे मेडिसन बनाम एल्डरसन के केस में, मेडिसन बनाम एल्डरसन के केस में प्रतिपादित किया गया था और इसे जो है धारा तिरपन के ए के अंतर्गत समाहित कर लिया गया है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन अनुयोज्य दावा नहीं है? तो अनुयोज्य दावे के बारे में प्रावधान जो इसकी परिभाषा है वो धारा तीन के अंतर्गत दी गई है, लेकिन यह नहीं बताया गया है कि कौन से दावे अनुयोज्य दावे के अंतर्गत आते हैं और कौन नहीं आते हैं। तो इसमें मध्यवर्ती लाभ का दावा यह अनुयोज्य दावा नहीं है। बाकी बकाया किराए का दावा, भागीदारी में अंश प्राप्त करने का दावा और अग्रिम धन की वापसी का दावा और जीवन बीमा पॉलिसियाँ, प्राइवेट फंड, तो ये सब जो है ये अनुयोज्य दावा के अंतर्गत आते हैं, लेकिन मध्यवर्ती लाभ का दावा यह अनुयोज्य दावा नहीं है।
नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन कृषि पट्टे की किस्म नहीं है? तो कृषि पट्टे के अंतर्गत इंडिगो की खेती करने हेतु पट्टा, सब्जी की खेती के लिए पट्टा, चाय के पौधे उगाने के लिए पट्टा आता है, लेकिन इसमें वृक्षों से फल इकट्ठा करने के लिए जो पट्टा है वो कृषि पट्टे के अंतर्गत नहीं आता है। नेक्स्ट, संपत्ति के पुनः अभिहस्तांतरण के साथ करार जोड़ते हुए प्रत्येक विक्रय सशर्त विक्रय द्वारा बंधक नहीं होगा। यह सम्पत्ति अंतरण अधिनियम की किस धारा से संबंधित है? तो यह धारा अट्ठावन से संबंधित है और धारा अट्ठावन में जो है बंधक के बारे में प्रावधान किया गया है। तो बंधक में क्या होता है कि संपत्ति के पुनः अभिहस्तांतरण अर्थात फिर पुनः उसे वापस पाने के साथ करार को जोड़ते हुए अंतरण किया जाता है। और धारा पचपन के अंतर्गत क्रेता और विक्रेता के अधिकार और कर्तव्य के बारे में बताया गया है। धारा छप्पन में पाक्षिक क्रेता के क्रमबंधन के बारे में प्रावधान बताया गया है और धारा साठ के अंतर्गत जो बंधक है उसको मोचन कराने के बंधककर्ता के अधिकार के बारे में प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट है, सम्पत्ति अंतरण अधिनियम के अंतर्गत निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? तो इसमें से दूसरा कथन असत्य है कि पूर्वबंध का अधिकार यह बंधककर्ता से संबंधित है, तो यह बंधककर्ता से संबंधित नहीं है बल्कि यह बंधकदार से संबंधित होता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन दान का आवश्यक तत्व नहीं है? दान में दाता और दान ग्रहीता अर्थात अदाता होना चाहिए, विषय वस्तु होनी चाहिए, विषय वस्तु का अंतरण होना चाहिए, अंतरण प्रतिफल सहित होना चाहिए। तो दान में प्रतिफल नहीं होना होता है, अगर प्रतिफल हो जाता है तो यह दान नहीं कहलाता बल्कि यह विक्रय हो जाता है। तो इस प्रकार से जो प्रतिफल है यह दान का आवश्यक तत्व नहीं है। नेक्स्ट, अचल संपत्ति का वर्षानुवर्षी या एक वर्ष से अधिक का पट्टा जो है यह केवल पंजीकृत लिखत के द्वारा ही किया जा सकता है। इसके बारे में प्रावधान धारा 107 के अंतर्गत दिया गया है। इसके अनुसार जबकि अचल संपत्ति का वर्षानुवर्षी या एक वर्ष से अधिक की अवधि के लिए पट्टा किया जाता है तो वह केवल पंजीकृत लिखत के द्वारा ही किया जा सकता है। और अचल संपत्ति के जो अन्य पट्टे हैं वो या तो पंजीकृत लिखत द्वारा या कब्जे के परिधान सहित मौखिक करार द्वारा किए जा सकते हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा वाद मोचन के अधिकार से संबंधित है? तो मोचन के अधिकार से संबंधित केस स्टैनली बनाम वाइल्ड का है।
नॉक्स बनाम राइस का केस है और क्रिंगलियर बनाम New Patagonia meat and cold storage company limited. तो इस प्रकार से ये तीनों केस जो है यह बंधक के मोचन कराने के अधिकार से संबंधित है। इसमें से स्टैनली बनाम वाइल्ड का जो केस है इसमें यह कहा गया कि अगर कोई करार है जो कि मोचन पर प्रतिरोध लगाने के लिए किया जाता है तो ऐसा करार शून्य होता है, अर्थात जो मोचन पे कोई भी बाधा नहीं या कोई प्रतिरोध नहीं लगाया जा सकता है। और नोक्स बनाम राइस के केस में यह निर्णय दिया गया कि एक बार बंधक सदैव बंधक होता है और केवल बंधक है, इसके अलावा और वो कुछ नहीं है। इसी प्रकार से एक केस आया था हैरिस बनाम हैरिस का। हैरिस बनाम हैरिस के केस में यह निर्णय दिया गया था कि एक बार बंधक सदैव बंधक होता है और इसी के निर्णय में दिए गए जो निर्णय दिया गया था इसको आगे बढ़ाते हुए नोक्स बनाम राइस के केस में कहा गया कि एक बार बंधक सदैव बंधक और कुछ नहीं केवल बंधक। तो यही निर्णय इसमें दिया गया था। नेक्स्ट, संपत्ति के वैध अंतरण हेतु निम्नलिखित में से कौन सा आवश्यक तत्व नहीं है? तो सक्षम अंतरणकर्ता ये आवश्यक तत्व है और अंतरणीय संपत्ति ये भी अंतरण में आवश्यक है। अंतरण को स्वीकार करने के लिए अंतरिती, अंतरती की तात्पर्य है जिस व्यक्ति को अंतरण किया जा रहा है का सक्षम होना आवश्यक नहीं है। तो ये जो है ये गलत है क्योंकि अंतरणकर्ता और जिस व्यक्ति के पक्ष में अंतरण किया जा रहा है दोनों का सक्षम होना आवश्यक है। और अंतरण के बारे में प्रावधान धारा पाँच के अंतर्गत भी किया गया है TPA में। नेक्स्ट, शाश्वतता के विरुद्ध नियम लागू नहीं होगा यदि संपत्ति जो है जनहित के लिए अंतरित की जाती है। इसके बारे में प्रावधान धारा अठारह में दिया गया है। और शाश्वतता के विरुद्ध नियम जो है वो धारा चौदह के अंतर्गत दिया गया है। इसका तात्पर्य यह है कि किसी भी संपत्ति को अनिश्चित काल के लिए अंतरण से रोका नहीं जा सकता, इसी को शाश्वतता के विरुद्ध नियम कहा जाता है। और इसका जो अपवाद है वो धारा अठारह में दिया गया है कि जनहित में अर्थात लोक कल्याण के लिए किसी संपत्ति को शाश्वत काल के लिए अंतरण न करने से रोका जा सकता है। नेक्स्ट, सम्पत्ति अंतरण अधिनियम के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो पहला है संपत्ति का अंतरण पक्षकारों के कार्य द्वारा किया जाता है, तो यह कथन सही है। दूसरा है संपत्ति का अंतरण सामान्यतः एक जीवित व्यक्ति द्वारा दूसरे जीवित व्यक्ति को किया जाता है, तो यह भी सही है। और इन दोनों जो बातें हैं इनके बारे में प्रावधान धारा पाँच के अंतर्गत किया गया है। धारा पाँच में संपत्ति के अंतरण की परिभाषा बताई गई है। इसके अनुसार संपत्ति अंतरण से तात्पर्य है कि कोई एक जीवित व्यक्ति द्वारा एक या अन्य अधिक जीवित व्यक्तियों को या स्वयं को वर्तमान में या भविष्य में संपत्ति जो है अंतरित की जा सकती है।
और तीसरा विकल्प है उस दशा में जिसमें विधि द्वारा कोई लेख अभिव्यक्त रूप से अपेक्षित नहीं है, संपत्ति का अंतरण बिना लिखे भी किया जा सकता है। तो ये भी सही है और इसके बारे में प्रावधान धारा नौ के अंतर्गत दिया गया है। और चौथा है संपत्ति का ऐसा अंतरण भी किया जा सकता है जहां अंतरण अंतरणकर्ता के मृत्यु के पश्चात ही प्रवर्तित होगा। तो यही जो है विकल्प सही नहीं है। नेक्स्ट, अर्जन पर राजस्व प्रतिकर की प्राप्ति की आगमों के अधिकार पर संपत्ति अंतरण अधिनियम की धारा सैंतीस आधारित है। तो धारा सैंतीस जो है यह अंशदान के सिद्धांत पर आधारित है। बाकी निर्वाचन का सिद्धांत ये धारा पैंतीस में दिया गया है। प्रतिस्थापित प्रतिभूत का सिद्धांत ये धारा तिहत्तर के अंतर्गत दिया गया है। और क्रमबंधन का सिद्धांत ये धारा छप्पन में और धारा इक्यासी में दिया गया है। नेक्स्ट, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। तो पहला है चुनाव का सिद्धांत या निर्वाचन का सिद्धांत धारा पैंतीस में दिया गया है। प्रत्यासन का सिद्धांत ये धारा बानवे के अंतर्गत दिया गया है। फैलाव का सिद्धांत ये धारा 116 में दिया गया है। और समापहरण का अधित्यजन इसके बारे में प्रावधान धारा 112 में दिया गया है। तो इस प्रकार से तीन दो चार एक अर्थात पहला जो विकल्प है ये सही है। नेक्स्ट, चुनाव का सिद्धांत निम्न में से किस पर लागू होता है? तो चुनाव का सिद्धांत हिंदू, मुसलमान और ईसाई इस, इस सभी पर लागू होता है। यद्यप धारा पैंतीस जो है यह मुसलमानों पर लागू नहीं होती है, लेकिन फिर भी सादिक हुसैन बनाम हाशिम अली के केस में प्रीवी काउंसिल के द्वारा यह निर्णय दिया गया था कि जो चुनाव का सिद्धांत है यह मुसलमानों पर भी लागू होता है। तो इस प्रकार से चुनाव का सिद्धांत हिंदू, मुसलमान और ईसाई सब पर लागू होता है। नेक्स्ट, पुरोबंध का उपचार निम्नलिखित बंधकों में से किसमें उपलब्ध है? तो पुरोबंध के बारे में प्रावधान धारा सड़सठ के अंतर्गत दिया गया है TPA में, और यह सशर्त विक्रय द्वारा बंधक और विलक्षण बंधक के मामले में यह उपचार उपलब्ध होता है। नेक्स्ट, ए एक घर बी को पाँच वर्ष के लिए पट्टे पर देता है। बी वह घर सी को एक हज़ार रुपये मासिक किराए पर उप पट्टे पर दे देता है। तो पाँच वर्ष बीत जाने पर भी सी घर पर कब्जा कायम रखता है और ए को किराया देता रहता है। तो यहाँ सी का जो पट्टा है वो हर महीने अर्थात मासानुमासी नवीनित होता रहता है। इसके बारे में प्रावधान धारा 116 के अंतर्गत दिया गया है। और 116 जो है यह अतिधारण के प्रभाव के बारे में बात करता है।
धारा 116 के अनुसार ये जबकि संपत्ति का पट्टेदार या उप पट्टेदार अर्थात जिस व्यक्ति के पक्ष में पट्टा किया गया है वह निर्धारित अवधि के बीत जाने पर भी उस संपत्ति पर अपना कब्जा जो है वो कायम रखता है और पट्टा करता व्यक्ति को उसका जो भाटक है या उसका किराया है देता रहता है और जो पट्टा करता है उस किराए को स्वीकार करता रहता है। तो ऐसी स्थिति में पट्टे की जो निर्धारित अवधि है वो बीत जाने पर भी यह पट्टा माना जाएगा कि वर्षानुवर्ष या मासानुमास या वर्ष से वर्ष तक या माह से माह तक के लिए नवीनीकृत होता रहता है। तो इसी को ही फैलाव का सिद्धांत कहा जाता है। नेक्स्ट, एक व्यक्ति अपने से अच्छा स्वत्व अंतरित नहीं कर सकता है। इस कथन का अपवाद संपत्ति अंतरण अधिनियम की निम्नलिखित किस धारा में समाहित किया गया है? तो सामान्य नियम है कि कोई व्यक्ति केवल ऐसी ही संपत्ति का अंतरण कर सकता है जिसको अंतरण करने के लिए उसके पास अधिकार है। लेकिन यहाँ धारा 41 में जो है यह दृश्यमान स्वामी द्वारा अंतरण कर दिया जाता है, अर्थात ऐसे व्यक्ति द्वारा अंतरण किया जा सक जाता है जो कि उसका वास्तव में स्वामी तो नहीं है, लेकिन लोगों के देखने से, लोगों की निगाहों में ऐसा प्रतीत होता है कि वह व्यक्ति ही उस संपत्ति का स्वामी है। तो यही नियम जो है धारा 41 के अंतर्गत दिया गया है। और धारा 43 में यह बताया गया है कि जबकि ऐसा व्यक्ति जो दृश्यमान स्वामी है उस संपत्ति का अंतरण कर देता है कपटपूर्वक या झूठ बोलकर, तो बाद में वह अपने इस कथन से मुकर नहीं सकता है, अर्थात उसको उस संपत्ति का अंतरण करने के लिए मुकरने नहीं दिया जाएगा। इसी सिद्धांत को धारा 41 और धारा 43 के अंतर्गत समाहित किया गया है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो शाश्वतता के विरुद्ध नियम ये धारा 14 के अंतर्गत दिया गया है। इससे तात्पर्य है कि किसी भी संपत्ति को शाश्वत या अनिश्चित काल के लिए अंतरण करने से रोका नहीं जा सकता, तो ये धारा 14 में दिया गया है। सशर्त अंतरण, यह सशर्त अंतरण धारा 24 में नहीं है बल्कि यह धारा 25 के अंतर्गत दिया गया है। निहित हित ये धारा 19 में है और समाश्रित हित के बारे में प्रावधान धारा 21 के अंतर्गत है। तो इस प्रकार से दूसरा विकल्प सुमेलित नहीं है। नेक्स्ट, संपत्ति अंतरण अधिनियम के अंतर्गत चुनाव के सिद्धांत का आधार यह है कि एक व्यक्ति जो लिखत का लाभ ले रहा है उसे भार अवश्य वहन करना चाहिए और चुनाव का सिद्धांत जो है वो धारा 35 के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट, संपत्ति अंतरण अधिनियम की धारा 41 विबंध विधि का सांविधिक प्रवर्तन है, तो यह कथन तो यह कथन सत्य है और विबंध का जो प्रावधान है वो टी साक्ष्य अधिनियम की धारा 115 के अंतर्गत दिया गया है। इसके अनुसार जब कोई व्यक्ति अपने कार्य के द्वारा या किसी अन्य व्यक्ति को किसी बात के सत्य होने का विश्वास दिलाता है और जो दूसरा व्यक्ति है वह उस विश्वास पर कोई कार्य कर लेता है या अपनी परिस्थितियों में कोई तब्दीली कर लेता है, तो ऐसे झूठ बोलने वाले व्यक्ति को अपने वचन से मुकरने नहीं दिया जाता है। इसे ही विबंध का सिद्धांत कहा जाता है, अर्थात किसी व्यक्ति को उसके पूर्व के कथनों पर बांध दिया जाता है और इसी पे आधारित नियम जो है ये धारा 41 और धारा 43 है TPA की। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन अनुयोज्य दावा है? तो मुस्लिम महिला का अदत्त मेहर का दावा यह अनुयोज्य दावा है। बाकी अपकृत्य विधि के अंतर्गत नुकसानी का अधिकार, मध्यवर्ती लाभ के लिए दावा और किसी पुस्तक का जो कॉपीराइट है यह अनुयोज्य दावा नहीं है। नेक्स्ट, एक अनुयोज्य दावा का अंतरण कैसे किया जा सकता है? तो अनुयोज्य दावे के अंतरण के बारे में प्रावधान TPA की धारा 130 में दिया गया है। इसके अनुसार अनुयोज्य दावे का अंतरण जो है यह अंतरणकर्ता द्वारा हस्ताक्षरित लिखत के द्वारा किया जा सकता है। नेक्स्ट, सम्पत्ति अंतरण अधिनियम की निम्नलिखित में से कौन सी धाराओं में स्पष्ट है कि विधि हित के निहित होने के पक्ष में है तथा हित के निर्निहित होने के विरोध में है? तो जो ऐसा प्रावधान है वो TPA की धारा 26 और 29 के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट, कपटपूर्ण अंतरण सम्पत्ति अंतरण अधिनियम की किस धारा में परिभाषित है? तो कपटपूर्ण अंतरण के बारे में प्रावधान TPA की धारा तिरपन के अंतर्गत दिया गया है। धारा तिरपन के अनुसार कपटपूर्ण अंतरण से तात्पर्य है कि ऐसा अचल संपत्ति का ऐसा अंतरण अंतरक के लेनदारों को विफल करने या उन्हें देरी कराने के आशय से किया जाता है और यह जो अंतरण है वह कपटपूर्ण अंतरण कहलाता है और ऐसा अंतरण लेनदारों के विकल्प पर शून्यकरणीय होता है। और धारा उन्नीस के अंतर्गत निहित हित के बारे में प्रावधान किया गया है। धारा इक्कीस में समाश्रित हित के बारे में प्रावधान किया गया है और धारा पैंतीस में यह निर्वाचन का सिद्धांत दिया गया है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन एक अंतरणीय नहीं है, अर्थात किसका अंतरण नहीं किया जा सकता है? तो निहित हित का अंतरण किया जा सकता है, समाश्रित हित का अंतरण किया जा सकता है, पट्टाधारी का हित ये भी अंतरित किया जा सकता है, लेकिन उत्तराधिकार की संभावना पर आधारित हित जो है यह अंतरित नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट, अजन्मे व्यक्ति के पक्ष में हित का सृजन करने के लिए निम्नलिखित में से कौन आवश्यक है? तो अजन्मे व्यक्ति के पक्ष में जो संपत्ति अंतरित की जाती है या हित का सृजन किया जाता है उसके बारे में प्रावधान TPA की धारा तेरह के अंतर्गत दिया गया है।
और इसके अनुसार जो अजन्मे व्यक्ति के पक्ष में जब संपत्ति या हित का सृजन किया जाता है तो जो ऐसा सृजन जो है जीवित व्यक्तियों के पक्ष में पूर्ण जीवनकालीन हित का सृजन करके किया जाता है, ये सही है। और दूसरा है अंतिम जीवनकालीन हित समाप्त होने से पहले अजन्मे व्यक्ति को जन्म लेना आवश्यक होता है, तो ये भी सही है। और तीसरा है अजन्मे व्यक्ति को आत्यंतिक हित दिया जाना चाहिए, अर्थात अजन्मे व्यक्ति के पक्ष में आजीवन हित का सृजन नहीं किया जाता बल्कि उसे आत्यंतिक या पूर्ण हित दिया जाता है। तो इस प्रकार से ये सभी सही हैं इसमें से। नेक्स्ट, ए अपना मकान बी को इस शर्त के साथ विक्रय करता है कि बी उस मकान को सी के अतिरिक्त किसी अन्य को अंतरित नहीं कर सकता है। तो यह जो अंतरण है यह विक्रय जो है विधिमान्य है, लेकिन जो शर्त है वह शून्य है। इसके बारे में प्रावधान धारा 10 के अंतर्गत किया गया है। और धारा 10 में यह बताया गया है कि अन्य संक्रमण अवरुद्ध करने वाली जो शर्त है वह शून्य होगी, लेकिन अंतरण जो है वह मान्य होगा। नेक्स्ट, बी को ए पचास हज़ार का दान करता है। ए बी की सहमति से पचास हज़ार में से दस हज़ार जब जी चाहे वापस प्राप्त करने का अधिकार अपने पास रखता है। तो ऐसा जो दान है वह चालीस हज़ार रुपये तक के लिए तो मान्य होता है, लेकिन दस हज़ार रुपये जो वापस पाने के लिए वो आरक्षित रख के देता है तो यह दस हज़ार रुपये तक के लिए शून्य होगा और चालीस हज़ार रुपये तक के लिए मान्य होगा। इसके बारे में प्रावधान TPA की धारा 126 के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट, एक सर्वस्व आदाता दाता के ऋणदाताओं के प्रति दायित्वाधीन है। ऐसे सर्वस्व आदाता का दायित्व जो है उसके पास दान स्वरूप दी गई संपत्ति के मूल्य की सीमा तक होता है। और इसके बारे में जो प्रावधान है वो TPA की धारा 128 में दिया गया है। धारा 128 में सर्वस्व अदाता के बारे में प्रावधान किया गया है, अर्थात जिस व्यक्ति के पक्ष में कोई व्यक्ति अपना सब कुछ या पूरी प्रॉपर्टी दान कर देता है और यदि उसकी संपत्तियों पर जो दान की गई है कोई ऋण है या कोई दायित्व है, तो जो जिस व्यक्ति को दान की गई है अर्थात जो व्यक्ति लेनदार है या अदाता है, तो वह उस संपत्ति पर जो ऋण है उसको उसी सीमा तक अदा करने के लिए दायी होगा जिस सीमा तक या जिस मूल्य तक उसे संपत्ति प्राप्त हुई है। नेक्स्ट, दो अधिकारों में से एक को चुनना जहां यह स्पष्ट आशय हो कि दोनों का उपयोग आशयित नहीं था, तो यह क्या कहलाता है? तो इसे जो है निर्वाचन का सिद्धांत कहा जाता है और इसके बारे में प्रावधान धारा 35 में दिया गया है।
नेक्स्ट, तत्प्रतिकूल संविदा या स्थानीय विधि या प्रथा के अभाव में अचल संपत्ति का विनिर्माण के प्रयोजन के लिए किया गया पट्टा किस अवधि के लिए समझा जाएगा? तो धारा 106 के अनुसार ऐसा जो पट्टा है वर्षानुवर्ष के लिए समझा जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन समापहरण द्वारा पट्टा के पर्यवसान का आधार है? तो समापहरण द्वारा पट्टा के पर्यवसान के बारे में प्रावधान धारा 111 के खंड जी के अंतर्गत दिया गया है। इसके अनुसार समापहरण द्वारा पट्टे का पर्यवसान तब किया जा सकता है जबकि किसी अभिव्यक्त शर्त का भंग किया जाता है या पट्टेदार किसी अन्य व्यक्ति का हक खड़ा करके यह दावा करता है कि वह स्वयं हकदार है या अपनी वो पट्टेदारी की हैसियत को त्याग देता है, तो ऐसी स्थिति में जो है यह समापहरण किया जा सकता है। और धारा 111 के अंतर्गत पट्टे का पर्यवसान के बारे में और भी तरीके बताए गए हैं जबकि कोई पट्टा समाप्त हो जाता है, जैसे परिसीमित समय के बीत जाने पर, अर्थात पट्टा की अवधि समाप्त हो जाने पर, पट्टाधारी जब अपने अधिकारों का अभ्यर्पण कर देता है या त्याग देता है, या पट्टाकर्ता का हित पट्टाधिकारी में निहित हो जाने पर या विवक्षित रूप से अभ्यर्पण करके। तो नेक्स्ट, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। तो पहला है अभिधारण नहीं है, ये अतिधारण है। इसके बारे में प्रावधान धारा 116 के अंतर्गत दिया गया है। और अतिधारण जो है ये पट्टे का किया जाता है। सर्वस्व अदाता, तो सर्वस्व अदाता के बारे में प्रावधान धारा 128 में दिया गया है। और सर्वस्व अदाता ये दान के अंतर्गत होता है। मोचन, तो मोचन बंधक का किया जाता है और मोचन के बारे में प्रावधान धारा 60 के अंतर्गत दिया गया है। और क्रेता, क्रेता जो है यह विक्रय में होता है। तो इस प्रकार से 3 2 1 4 पहला विकल्प सही है। नेक्स्ट, सही उत्तर बताइए। तो कथन ए, दान की विधिक अनुसंगतियों में दान का आत्यंतिक उपभोग शामिल है। तो कथन सही है। कारण इसका है कि अदाता को दान के उपयोग करने से किसी भी शर्त द्वारा निर्बंधित नहीं किया जा सकता। तो इस प्रकार से कथन और कारण दोनों सही है और जो कारण है वो कथन की सही व्याख्या है। नेक्स्ट, बंधक के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? तो पहला, यह विनिर्दिष्ट अचल संपत्ति में हित का अंतरण है, तो यह सही है। और बंधक में स्वामित्व का अंतरण होता है, तो यह कथन सही नहीं है क्योंकि बंधक में स्वामित्व का अंतरण नहीं होता। स्वामित्व का अंतरण विक्रय में, दान में, वसीयत में होता है, लेकिन बंधक में केवल हित का अंतरण किया जाता है। तीसरा है, प्रतिफल बंधक का आवश्यक तत्व है, तो ये भी सही है। सम्पत्ति अंतरण अधिनियम में छह प्रकार के बंधक बताए गए हैं, तो ये भी सही है। छह प्रकारों में से यह सादा बंधक, सशर्त विक्रय द्वारा बंधक, भोग बंधक, अंग्रेजी बंधक और हक विलेखों के निक्षेप द्वारा बंधक और विलक्षण बंधक। तो इस प्रकार से छह जो प्रकार बताए गए हैं। नेक्स्ट, अंतरण का दस्तावेज वैध रूप से अनुप्रमाणित होता है कि अनुप्रमाणन के बारे में प्रावधान धारा तीन के अंतर्गत दिया गया है। इसके अनुसार जबकि दस्तावेज दो गवाहों द्वारा हस्ताक्षरित हों जिन्होंने निष्पादक को हस्ताक्षर करते देखा हो और जिन्होंने निष्पादक की उपस्थिति में हस्ताक्षर किया हो, तो यही चौथा विकल्प ही सही है। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सी संपत्ति सम्पत्ति अंतरण अधिनियम के अंतर्गत अचल संपत्ति नहीं है? तो अचल संपत्ति जो है ये पूजा करने का अधिकार यह अचल संपत्ति के अंतर्गत नहीं आती है। और ये यह जो है महामाया बनाम हरिदास और जयदेव बनाम रामशरण के केस में यह निर्धारित किया गया था कि पूजा का अधिकार अचल संपत्ति नहीं है। नेक्स्ट, निम्न में से कौन एक अनुयोज्य दावा नहीं है? तो अनुयोज्य दावा पहला ही नहीं है कि कोई ऋण जिसके लिए न्यायालय द्वारा कोई डिक्री दी जाती है तो यह अनुयोज्य दावा नहीं होती है। नेक्स्ट, संपत्ति अंतरण अधिनियम के अधीन संपत्ति का अंतरण में शामिल है। तो संपत्ति के अंतरण में विभाजन नहीं आता है, समर्पण भी नहीं होता है, पारिवारिक समझौता नहीं होता है और इसके अलावा परित्याग, वसीयत, सरकारी अनुदान, सुखाधिकार, ये सब जो है संपत्ति अंतरण नहीं होते हैं। नेक्स्ट, संपत्ति अंतरण अधिनियम के अंतर्गत निम्न में से किसे किसी संपत्ति के अंतरण हेतु वैध प्रतिफल के रूप में मान्यता नहीं है? तो वैध प्रतिफल के रूप में मान्यता ये नैसर्गिक प्रेम और स्नेह को प्रतिफल नहीं माना जाता है। बाकी चल संपत्ति प्रतिफल हो सकता है, काल बाधित रूप से की जाने वाली जो सेवा है ये भी प्रतिफल के रूप में समायोजित की जा सकती है। नेक्स्ट, वह नियम जो पश्चातवर्ती बंधक ग्रहीता को अधिकृत करता है कि वह दो संपत्तियों के पूर्ववर्ती बंधक ग्रहीता को बाध्य कर सके कि वह पूर्विक बंधक ऋण को ऐसी संपत्तियों से संतुष्ट कराए जो कि पश्चातवर्ती बंधक ग्रहीता के पास बंधक नहीं है, तो ऐसे नियम को क्या कहा जाता है? तो ऐसे नियम को क्रमबंधन कहा जाता है और क्रमबंधन के बारे में प्रावधान धारा छप्पन में और धारा इक्यासी में दिया गया है। नेक्स्ट, संपत्ति अंतरण अधिनियम के अंतर्गत एक भार जो है भार जो है केवल अचल संपत्ति पर ही सृजित किया जा सकता है और भार के बारे में प्रावधान TPA की धारा सौ के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट, पट्टे का पर्यवसान होता है। तो पट्टे का पर्यवसान इसके बारे में प्रावधान धारा 111 में दिया गया है TPA में। यह विलयन के द्वारा हो सकता है, समापहरण द्वारा होता है, अभ्यर्पण द्वारा होता है। इस प्रकार से उपयुक्त सभी रीतियों से हो सकता है। तो धारा 111 में यह बताया गया है कि पट्टे का जो पर्यवसान होता है समय या परिसीमा के बीत जाने पर होता है, किसी विनिर्दिष्ट घटना के घटित होने या न होने पर होता है जिस पर कि वह पट्टा आश्रित है, पट्टाकर्ता के हित का पर्यवसान होने पे हो सकता है, विलयन द्वारा हो सकता है, अभिव्यक्त अभ्यर्पण द्वारा हो सकता है, विवक्षित रूप से त्याग के द्वारा हो सकता है, जबकि समापहरण कर लिया जाए या पट्टा को जो है संपत्ति को छोड़ देने की सूचना के द्वारा भी पट्टे का पर्यवसान हो सकता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो पहला है संचयन के निर्देश, तो संचयन धारा सत्रह के तहत किया जाता है। और बंधककर्ता की पट्टा करने की शक्ति ये धारा पैंसठ ए के अंतर्गत दी गई है। एक सह स्वामी द्वारा अंतरण धारा चौवालीस के अंतर्गत दिया गया है। धन का विनिमय, इसके बारे में प्रावधान धारा 120 में नहीं है बल्कि धारा 121 के अंतर्गत दिया गया है। और धारा 120 के अंतर्गत विनिमय के पक्षकारों के अधिकार और दायित्वों के बारे में बताया गया है। नेक्स्ट, अंतरण के कौन से प्रकार के लिए लिखित विलेख में दो साक्षियों द्वारा अनुप्रमाणन को सम्पत्ति अंतरण अधिनियम में बाध्यकारी प्रावधानित किया गया है? तो इसके बारे में प्रावधान धारा उनसठ में दिया गया है जो कि बंधक से संबंधित है। और इसमें यह कहा गया है कि जब सौ रुपये या उससे अधिक के मूल्य की संपत्ति का बंधक है और जो बंधक हक विलेखों के निक्षेपों द्वारा बंधक से भिन्न है, तो ऐसी स्थिति में बंधककर्ता द्वारा हस्ताक्षरित और कम से कम दो साक्षियों द्वारा अनुप्रमाणित पंजीकृत लेख द्वारा ही बंधक किया जा सकता है। इसके बारे में तो प्रावधान धारा उनसठ के अंतर्गत दिया गया है। और दूसरा प्रावधान दान के संबंध में है, ये धारा 123 में बताया गया है कि जब अस्थावर संपत्ति या अचल संपत्ति के दान किया जाता है और अंतरण जो है दाता द्वारा या उसकी ओर से हस्ताक्षरित और कम से कम दो साक्षियों द्वारा अनुप्रमाणित पंजीकृत लिखत द्वारा किया जाना चाहिए। तो इस प्रकार से जो अनुप्रमाणन है वो बंधक में धारा उनसठ के तहत और दान में धारा 130 के तहत होना आवश्यक है। इस प्रकार से अभी तक हमने TPA के 100 महत्वपूर्ण प्रश्नों को हल किया है, जो कि उसकी प्रॉपर व्याख्या के साथ है। और उम्मीद है कि ये वीडियो आपको बेहद उपयोगी साबित होगा और आपकी जो कन्फ्यूज़न है उसको दूर करने में सहायक होगा। तो आप हमारे और वीडियो को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।